Hello everyone, welcome back to my YouTube channel ScienceByDeeba. इस वीडियो में हम Manure के बारे में पढ़ेंगे। किसके बारे में पढ़ेंगे? Manure के बारे में एंड then fertiliser के बारे में। ठीक है, देखो प्रीवियस वीडियो में बात करी थी कि जब Crop Production Management के बारे में, जिसको हमने फर्स्ट कॉन्स्टिट्यूएंट देखा था, न्यूट्रिएंट मैनेजमेंट या न्यूट्रिएंट रिक्वायरमेंट देखा था, ठीक है, कौन कौन से न्यूट्रिएंट प्लांट ग्रोथ के लिए, डेवलपमेंट के लिए, डिफरेंट एक्टिविटीज के लिए रिक्वायर्ड होते हैं। अब सवाल ये आता है कि सॉइल में ये सारे न्यूट्रिएंट्स आएँगे कहाँ से। आज हम कवर करेंगे फर्स्ट मेथड, जहाँ से सॉइल होती है न्यूट्रिएंट रिच। ओके, हम प्रीवियस वीडियो में प्री चैप्टर में यानी प्रीवियस चैप्टर में कई बार पढ़ चुके हैं फर्टिलाइजर्स, जो कि प्लांट ग्रोथ को इन्हेंस करते हैं। और फर्टिलाइजर की ये बेसिक डिफिनेशन तो हमें पता ही है, लेकिन अब ये Manure क्या है? तो Manure कुछ नहीं है, Manure जो है एक्चुअली में एक नेचुरल फर्टिलाइजर है। क्या है ये? ये है आपका natural fertiliser. Now got it? तो what is natural fertiliser and इनको डाला क्यों जाता है? हमने बात करी थी सभी प्लांट को, क्रॉप प्लांट्स को न्यूट्रिएंट की जरूरत होती है। सोलह एलिमेंट हमने देखे थे ना प्रीवियस वीडियो में, जो कि रिक्वायर्ड होते हैं प्लांट की ग्रोथ के लिए। आउट ऑफ सिक्सटीन में थ्री एलिमेंट हमने देखे थे एयर एंड वाटर से मिल गए थे, बाकी बचे तेरह तो हमने आ, बोला कि सॉइल से मिलेंगे। कई बार ऐसा होता है कि सॉइल इनफर्टिल इनफर्टाइल हो जाती है। बार बार हम बात, बात कर रहे हैं प्रीवियस चैप्टर में कि सॉइल पॉल्यूशन से क्या होगा, सॉइल की फर्टिलिटी कम हो जाएगी जब सॉइल पॉल्यूशन होता था। तो फर्टिलिटी मतलब यही कि जो तेरह न्यूट्रिएंट हैं वो अनअवेलेबल हो जाएँगे, इसका अमाउंट जो होगा तेरह न्यूट्रिएंट का वो कम हो जाएगा सॉइल में, जिसकी वजह से क्या होगा, उन पे कोई भी क्रॉप कल्टीवेट करना चाहोगे तो भी नहीं हो पाएगी। हम बोलेंगे कि सॉइल हमारी इनफर्टाइल हो गई है, क्योंकि जो भी क्रॉप या प्लांट आप इसमें लगा रहे हो, कल्टीवेट कर रहे हो, उनको इसेंशियल न्यूट्रिएंट्स प्रोवाइड नहीं कर पा रही है, इसलिए ग्रोथ नहीं हो पाएगी। तो हमने बोला कि सॉइल हो जा, हो जा, हो गई है फर्टाइल। कभी-कभी क्या होता है, कुछ नेचुरल क्लाइमेटीज आ जाती हैं, जैसे कि बहुत ज़्यादा बारिश हो गई, फ्लड्स आ गया, तो क्या होगा, सॉइल की जो टॉप मोस्ट लेयर होती है, जिसे हमने बोला था ह्यूमस, ह्यूमस फर्टाइल बनाती है सॉइल को।
बारिश वही अपने साथ बहा कर ले गई। तो क्या हुआ, हम बोलते हैं कि सॉइल की जो न्यूट्रिएंट क्वालिटी थी, जो न्यूट्रिएंट अमाउंट थे उस पर प्रेजेंट थे, वो सब बह गए। किसके साथ? बारिश के साथ। सॉइल फिर क्या हो गई, फिर से इनफर्टाइल हो गई। कई बार क्या होता है, बार बार आप सॉइल के ऊपर क्रॉप की कल्टीवेशन करोगे तो क्या होगा, जितनी बार आपने क्रॉप कल्टीवेट करी उतनी बार जो है न्यूट्रिएंट प्लांट ने क्रॉप ने एब्जॉर्ब कर लिया, सॉइल में न्यूट्रिएंट्स की क्वांटिटी कम होने लगी। और एक ऐसी स्टेज आएगी फर्दर क्रॉप प्लांट को वो प्रोवाइड नहीं कर पाएगी सॉइल से। फिर फिर से हमने क्या बोला, सॉइल हो गई इनफर्टाइल। अब ये जो इनफर्टिलिटी है सॉइल की, इसे हटाया कैसे जाए, कैसे ट्रीट किया जाए? तो आते हैं हमारे Manure, जिसके बारे में हम इस चैप्टर में पढ़ रहे हैं, जो कि एक होता है नेचुरल फर्टिलाइजर। फर्टिलाइजर का मतलब तो हमें पता होता है, फर्टिलाइजर का मतलब क्या है, न्यूट्रिएंट्स प्रोवाइड करते हैं किसको, प्लांट क्रॉप प्लांट को, जिससे कि प्लांट की ग्रोथ पॉसिबल हो जाती है, डेवलपमेंट हो पाता है वो, ठीक है, डेवलप हो जाता है। और Manure में जो है कंटेन करते हैं large amount, large quantities of organic matter, ये तो हमें पता ही है, ठीक है। जो Manure होता है ये कंटेन करता है large quantities of organic matter, और अगर ये large amount of organic matter contain करता है, लेकिन अगर हम बात करें न्यूट्रिएंट्स की जो ये सॉइल को देगा, तो ये बहुत कम अमाउंट में होगा, तो ये तो बात गड़बड़ हो गई। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, हम Manure को ज़्यादा अमाउंट में डालेंगे मिट्टी में, सॉइल में, तो उससे क्या होगा, न्यूट्रिएंट जो होगा ज़्यादा हो जाएगा, और ऑर्गेनिक मैटर तो ज़्यादा होगा तो अच्छा तो है ही है ये चीज़, ठीक है। नेक्स्ट हम लोग क्या देखेंगे कि ये are partially decayed waste and animal residues by microbe. ये बनता कैसे? ये बनता है डिकम्पोजिशन से, किसके, animal excreta and plant waste के, ठीक है, उसके डिकम्पोजिशन से ये प्रिपेयर किया जाता है, ठीक, ये बात क्लियर हो गई। It is not nutrient specific and tends to remove general deficiency of soil. ये सिर्फ न्यूट्रिएंट स्पेसिफिक नहीं होता है, ये रिमूव भी करता है जो सॉइल की जनरल डिफिशियंसी होती है उसको, ठीक। It add humus to soil, ये सॉइल में ह्यूमस को ऐड करता है। ह्यूमस का मतलब क्या होता है, किसी भी सॉइल की में अगर ह्यूमस अच्छा होता है तो यानी उसकी फर्टिलिटी बहुत स्ट्रांग होती है। Manure हेल्प करेगा enriching soil with nutrients and organic matter and increase करेगा सॉइल की फर्टिलिटी को। जब बल्क अमाउंट में ऑर्गेनिक मैटर जो है Manure में आएगा तो वो हेल्प क्या करेगा सॉइल के स्ट्रक्चर को, और ये इन्वॉल्व होगा व्हाट, जिसे आपने कभी-कभी देखा होगा किसी जगह की सॉइल क्या होती है वो बहुत सैंडी होती है, तो वो वाटर को होल्ड नहीं कर पाती है और न्यूट्रिएंट्स को भी होल्ड नहीं कर पाएगी, क्योंकि ऐसा तो है नहीं कि प्लांट फॉरेन जैसे ही पानी गया या फिर न्यूट्रिएंट्स है उसने स्पीड में खींचना स्टार्ट कर दिया, वो तो धीरे धीरे लेता है। तो जब सैंडी सॉइल होती है तो उसमें क्या होता है, उसमें वाटर होल्ड नहीं कर पाता है, तो हम उस टाइम पे Manure उसमें जब डालते हैं तो ये क्या करता है, ये उसकी वाटर होल्डिंग कैपेसिटी को इंक्रीज कर देता है, जिससे क्या होगा कि वाटर होल्डिंग कैपेसिटी इंक्रीज होगी तो उसमें न्यूट्रिएंट भी होल्ड रहेगा, तो प्लांट आराम से मतलब ग्रो कर पाएगा। Nutrients present in the manure are absorbed slowly by the crop since in not soluble in water. ठीक है, जो यही मैंने बताया कि Manure जो होते हैं वो एब्जॉर्ब स्लोली होते हैं और crop since it is not soluble in water. It is voluminous and bulky, so it convenient to store, transport, handle and apply to the crop. ये वॉल्यूमिनस होता है और बल्की होता है, हैवी होता है, तो इनकन्वीनियंट हो जाता है स्टोर करने में, transport, handle and apply to the crop. और क्या कहें, जैसे कि अगर हम क्ले सॉइल की बात करें तो वहाँ पे क्या होगा, लार्ज क्वांटिटीज में अगर हम Manure डाल रहे हैं तो लार्ज क्वांटिटीज में ऑर्गेनिक मैटर भी आएगा, जो क्या करेगा, हेल्प करेगा वाटर के ड्रेनेज को एंड अवॉइड करेगा वाटर लॉगिंग में। ठीक है, ये बात क्लियर हो गई। ये पूरा आपका था Manure के बारे में। ठीक है, जैसे क्या होता है कि हम लोग बायोलॉजिकल वेस्ट मटेरियल, Manure अब बनाया कैसे जाता है, तो बायोलॉजिकल वेस्ट मटेरियल लेते हैं और इसमें क्या, ये क्या करेंगे, पहली बात तो इसके एडवांटेज ये होते हैं, ये प्रोटेक्ट करते हैं हमारे इन्वायरमेंट को from excessive use of fertilizer. अब जैसे फर्टिलाइजर को हम लोग ज़्यादा यूज़ करते हैं तो वो ऑटोमेटिकली हमारी जो सॉइल होती है वो इनफर्टाइल होने लगती है। Manure को आप जितना भी यूज़ कर लो, क्योंकि ये बन किससे रहा है, ये डिकम्पोजिशन से बन रहा है, किसके, एनिमल एक्सक्रीटा से एंड प्लांट के वेस्ट से बन रहा है। ठीक है, तो ये इसमें कुछ केमिकल का तो यूज़ ही नहीं है। हम इसको जितना यूज़ करेंगे तो सॉइल अच्छी और ह्यूमस होती जाएगी। वह फर्टिलाइजर को अगर यूज़ करेंगे तो एक टाइम ऐसा आएगा कि हमारी सॉइल इनफर्टाइल हो पाएगी। ठीक है, देखो ये क्या लिखा है फर्टिलाइजर में, इट इज अ सॉल्ट और ऑर्गेनिक मैटर। ये किससे बनता है, सॉल्ट से और ऑर्गेनिक मैटर से। तो ऑब्वियस सी बात है कि इसमें जो है केमिकल इन्वॉल्व हो रहा है। इट इज न्यूट्रिएंट स्पेसिफिक, इसमें स्पेसिफिक न्यूट्रिएंट होता है। ये कंटेन करता है much higher amount of particular nutrients and use करता है to remove particular deficiency of soil. It doesn't add any humus, ये कभी भी ह्यूमस को ऐड नहीं करता है सॉइल में। तब Manure में बताया था ये ऐड कर रहा है ह्यूमस को। ह्यूमस इज अ फर्टाइल, फर्टिल, ये फर्टाइल होने के लिए बहुत ज़रूरी है, क्योंकि ह्यूमस क्या होता है, हम लोग पढ़ चुके हैं कि ह्यूमस बहुत ही ज़्यादा जो टॉप मोस्ट लेयर होती है उसी को हम ह्यूमस बोलते हैं और बहुत सॉइल को फर्टाइल बनाती है। Since it is soluble in water it is readily absorb by plant. जब ये प्लांट वाटर में सॉल्युबल होती है तो ये तैयार हो जाती है प्लांट के द्वारा एब्जॉर्ब करने में। It is compact so it is easy to store. ये कम्पैक्ट होती है इसलिए इजी होता है इसको स्टोर करना, ट्रांसपोर्ट करना and apply to crops, crops पे अप्लाई करना।
देखो Manure बनाया कैसे जाता है। Manure बनाने के लिए क्या करते हैं, जो बायोलॉजिकल वेस्ट मटेरियल होता है उसको लेकर कलेक्ट करते हैं, ठीक है। जो बायोलॉजिकल वेस्ट मटेरियल होता है, एक तरह से कह सकते हैं way of recycling farm waste. जो फार्म में जो वेस्ट हाँ वेस्ट प्लांट वगैरह होते हैं उसी को रख एक कंटेनर में रख दिया जाता है, जिससे क्या होता है वो डिकम्पोज होती जाती है और हमारा Manure तैयार हो जाता है। ये बात क्लियर हो गई। हम लोग टाइप्स देख लेते हैं। टाइप्स ऑफ Manure कितने तरीके के होते हैं। एक तो फार्म यार्ड Manure हो गया। इसमें क्या होगा, इसमें हम लोग कंसिस्ट करते हैं रॉटेड वेजिटेबल को एंड एनिमल रिफ्यूज को, ठीक है। इससे क्या होगा, ये फार्म यार्ड Manure हो गया। नेक्स्ट हमारा है कंपोस्ट Manure। कंपोस्ट Manure बोल सकते हैं और वर्मी कंपोस्ट भी बोल सकते हैं। क्या बोल सकते हैं, वर्मी कंपोस्ट। ये ऐसा नहीं है कि कंपोस्ट को हम लोग वर्मी कंपोस्ट बोलते हैं, कंपोस्ट एंड वर्मी कंपोस्ट ये मेनली कंसिस्ट होता है rotted vegetable and animal refuse. इस प्रोसेस में क्या होगा, फार्म वेस्ट मटेरियल जैसे कि लाइव स्टॉक हो जाएगा, एक्सक्रीटा जैसे कि काउ डंग की बात करें, वेजिटेबल वेस्ट है, एनिमल रिफ्यूज है, डोमेस्टिक वेज वेस्ट है, सीवेज वेस्ट है एंड स्ट्रॉ स्ट्रॉ वगैरह है, वीड्स वगैरह है, ये सब डिकम्पोज किया जाता है इन अ पिट और उसको हम लोग कहते हैं कंपोस्टिंग। बात क्लियर। ये बहुत ज्यादा रिच होता है किसमें, ऑर्गेनिक मैटर में एंड न्यूट्रिएंट्स से भरपूर होता है। और इसको प्रिपेयर कैसे करते हैं, अगर अगर इसको प्रिपेयर करने के लिए हम लोग यूज करेंगे अर्थवर्म को to hasten the process of decomposition of plant and animal refuse, this is called vermicompost. बात क्लियर। कंपोस्ट में मैंने क्या बताया, ऐसा प्रोसेस जिसमें जो है फार्म वेस्ट मटेरियल जैसे livestock, excreta, cow dung, vegetable waste, animal refuse, domestic waste, sewage waste, straw, weeds, ये सबको डिकम्पोज किया कर, करते हैं इन अ पिट और उसको हम लोग कहते हैं कंपोस्ट, कंपोस्टिंग, ठीक है। ये organic matter organic matter and nutrient से भरपूर होता है और अगर इसको प्रिपेयर करने के लिए हम लोग अर्थवर्म का यूज करते हैं तो उस प्रोसेस को हम लोग कह देते हैं वर्मी कंपोस्ट। Now clear. अब हम लोग नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट हमारा है ग्रीन Manure. अब ग्रीन Manure क्या होता है, देखो जो प्लांट को ग्रो कर, इसमें क्या करते हैं, in preparing green manure a quick growing crop is cultivated and plough under to incorporate into the soil. Example sun hemp, danka gur etcetera. इसमें देखो क्या है, जो प्लांट को पहले ग्रो कराया जाता है, कम से कम हम कह सकते हैं सिक्स टू एट वीक्स तक हम प्लांट को ग्रो कराते हैं, ठीक है। ये जब ग्रो करा देंगे तो उसमें क्या होगा, ऐसी स्टेज आ जाएगी जब उसमें फ्लावरिंग फ्लावर वगैरह आने लगेंगे, तब हम उसको करेंगे मुल्चिंग, ठीक है।
मल्चिंग करेंगे। फिर मल्चिंग करने के बाद क्या होगा, अ, किसके थ्रू करेंगे, प्लफिंग के थ्रू करेंगे, ठीक है। प्लफिंग के थ्रू करने के बाद, अ, सॉइल में ही उसको गाड़ देंगे और एक से दो महीने तक उसको अच्छी तरह से डिकम मतलब रहने देंगे, ग-, गड़ा रहने देंगे मिट्टी के अंदर। उससे क्या होगा, ताकि वो अच्छे से डिकम्पोज हो जाए और जैसे ही वो डिकम्पोज हो जाएगा तो सॉइल में क्या आ जाएगा हमारा, ऑर्गेनिक मैटर एंड न्यूट्रिएंट्स, जो कि क्रॉप के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। नाउ ये आप क्लियर हो गया होगा टाइप्स ऑफ Manure में क्या है। नेक्स्ट हम लोग देख लेते हैं एडवांटेज ऑफ Manure. अब एडवांटेज क्या होगा, it enriches soil with nutrients. ये सॉइल में मतलब भरपूर होता है, इसके साथ न्यूट्रिएंट्स आ जाता है। ये ऐड करता है ऑर्गेनिक मैटर को, हाँ सॉइल में, जो इम्प्रूव करता है टेक्सचर को, किस चीज़ के, ताकि वो वाटर होल्ड, जैसे सैंडी सॉइल वगैरह होती है तो वहां पर वाटर को वो होल्ड कर सके, ठीक है। ये प्रोवाइड करता है फूड, किसको, सॉइल ऑर्गेनिज्म को फूड प्रोवाइड करता है। नाउ इसके डिसएडवांटेज तो है नहीं, अब डिसएडवांटेज की बात करेंगे तो हम फर्टिलाइजर की बात करेंगे। अब अगर Manure की बात करें तो वो होममेड हो गया एक तरह का, तो वो हमारा घर की खेती घर में ही हो रही है, तो वो बड़ा, अ, ये चीप कॉस्ट होगा और हमारा फर्टिलाइजर जो है ये एक्सपेंसिव होता है। ये ऐड नहीं करता है ह्यूमस टू द सॉइल, यानी एक टाइम के बाद अगर फर्टिलाइजर ज़्यादा यूज़ होगा, अगर देखो फर्टिलाइजर ज़्यादा यूज़ होता है तो हमने वाटर पोल्यूशन में भी बताया था कि रेन हो गया या फिर, अ, समथिंग कुछ ऐसे ही हैपनिंग हो रही है, बारिश ही होगी जिससे एक्स्ट्रा जो फर्टिलाइजर होता है वो बह के पानी में आता है, वो वाटर पोल्यूशन कर देता है। ये तो नुकसान था ही। दूसरा अगर हम मिट्टी की बात करें सॉइल की, तो फर्टिलाइजर उसको क्या कर रहा है, उसको कोई ह्यूमस प्रोवाइड नहीं कर रहा है, यानी उसको फर्टिलिटी प्रोवाइड नहीं करेगा, ऐड नहीं करेगा, ठीक है। सिर्फ ये ग्रोथ को, अ, मतलब प्लांट की ग्रोथ को इन्हेंस करने के लिए डाला जाता है, एक तरह का केमिकल है। Long run it destroy the soil texture making infertile, जो मैं बार बार बता रही हूँ, अगर ये ज़्यादा लंबे टाइम के लिए हम सॉइल में यूज़ करेंगे तो उसको इनफर्टाइल कर देगा, यानी उसमें जो तेरह एलिमेंट, सोलह एलिमेंट थे वो, अ, तेरह एलिमेंट, सॉरी से सोलह नहीं, तीन तो हमारे air water and air and water से मिल, मिल जाएंगे और, अ, थर्टीन हमारे जो सॉइल में थे वो इसमें खत्म हो जाएंगे। बात खत्म, ठीक है। अब लिमिटेशन की बात कर लेते हैं हम लोग Manure की। ये वॉल्यूमिनस होता है एंड बल्की होता है, ठीक है, जो बहुत ज़्यादा वॉल्यूम होता है और बहुत ज़्यादा भारी होता है, इसलिए इन-, इनकन्वीनियंट हो जाता है स्टोर करने में, ठीक है, और ट्रांसपोर्ट करने में और हैंडल करने में, अप्लाई टू द क्रॉप्स, ठीक है। The nutrients of manure are release slowly. अब न्यूट्रिएंट है और ये बिना केमिकल का है, केमिकल का यूज क्यों हो रहा है, ताकि क्विकली इनहेंस हो जाए हर चीज़। आज के ज़माने में जैसे सर दर्द हुआ, पर्सन ने क्या करा, मेडिसिन खा लिया, क्विकली गायब। तो इजी टू, रिजल्ट कन्वीनियंट हो गया है पर्सन कि जल्दी रिजल्ट पाने के लिए। तो इसमें क्या होता है, जो न्यूट्रिएंट होता है Manure का वो रिलीज होता है बहुत स्लोली स्लोली। अगर इसमें केमिकल नहीं है तो थोड़ा तो पेशेंस रखना पड़ेगा। They are not nutrient specific, but ये न्यूट्रिएंट स्पेसिफिक नहीं होता है, ठीक है। अगर हम बायो Fertilizers की बात कर ले तो living being use, living being use to increase the soil fertility are called bio fertilizer, जैसे Anabaena, Nostoc, Rhizobium, blue green alga, Azollatic. तो ये सारी चीज क्या है, ये बायो फर्टिलाइजर है, ये एक लिविंग बीइंग है जो इंक्रीज करती है सॉइल की फर्टिलिटी को, इसको हम लोग बायो फर्टिलाइजर बोल सकते हैं। I hope so आपको ये पूरा अच्छे से क्लियर हो गया होगा। अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो इसे लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। And one more thing, please hit bell icon so that जब भी मैं कोई वीडियो डालूं तो आप तक टाइमली नोटिफिकेशन आता रहे। Thank you so much and keep support me.